To export fencing wire from India. India से fencing wire कैसे export कर सकते हैं, कहां export कर सकते हैं, fencing wire को export करके कैसे आप 8 लाख रुपए कमा सकते हैं, पूरा डिटेल कैलकुलेशन आपके लिए लेके आए हैं। ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, इसको ध्यान से जरूर देखिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rajeev Saini, international business trainer and motivational speaker. दोस्तों मैं स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल जहां पे import export की नॉलेज को हम क्रिटिकल नहीं सिंपल बनाते हैं। तो फ्रेंड्स अगर यही बात कर लेते हैं किस तरीके की यहाँ से fencing wire india से ज्यादा export होती है, तो यहाँ पे देखिए जो इंटरनेशनल मार्केट में चलती है इस टाइप की जो fencing wire है, जो तार बाड़ जिसको बोलते हैं fencing wire, ये fencing wire बहुत ज्यादा यहाँ पे इंडिया में भी चलती है। इस तरीके का देखिए यहाँ पे जैसे ग्रीन लॉन है उसका तार बाड़ किया हुआ है, यानी फेंसिंग वायर्स लगाई हुई है, फेंस किया हुआ है, उसको बाउंड्री की हुई, सीमेंट कंक्रीट बाउंड्री ना करके ताकि एयर वेंटिलेशन होता रहे, इसलिए बहुत लोग इसका fencing wire का भी यूज करते हैं। और इसमें कोई गाय भैंस कोई कैटल भी अंदर नहीं आ सकता और ये बहुत ऊंची ऊंची भी कर देते हैं जिससे कि कोई आदमी भी अंदर प्रवेश ना कर सके, तो बहुत अच्छा रहता है। इंडिया में भी कंसेप्ट अच्छा है और बाहर की कंट्री में भी ये कंसेप्ट अच्छा चलता है। तो ये export कर रहे हैं इंडिया से बहुत लोग, आप भी इसको export करके पैसा कमा सकते हैं। अब इसमें गवर्नमेंट भी कुछ बेनिफिट दे रही है कि भाई आप export करेंगे तो आपको हम बेनिफिट जरूर देंगे, क्योंकि आप हमारे इकोनॉमी के सोल्जर, आप exporter हैं तो आप हमारे इकोनॉमी के सोल्जर हैं। तो गवर्नमेंट आपको कितना बेनिफिट दे रही है, fencing wire में आपको डीबीके दे रही है 1.6%, 1.6% of your commercial invoice value. Commercial invoice value का सीधा सीधा 1.6% आपको मिल रहा है डीबीके, ड्यूटी ड्रॉबैक, जो कि आपको कस्टम द्वारा दिया जाता है। अगर मैं आईईएस की बात करूं यानी इंटरेस्ट इक्वलाइजेशन स्कीम, तो ये 3% का मिल रहा है अगर आप एमएसएमई रजिस्टर्ड हैं, और अगर आप मर्चेंट exporter हैं तो आपको आईईएस 0% मिल रहा है। अगर मैं आरओडीटीपी की बात करूं यानी road tax remains of duties and taxes on export product, तो रोड टेप आपको मिल रहा है point five percent, point five percent of your FOB value, free on board value, जितना भी आपका एफओबी वैल्यू उसका 0.5% आपको आरओडीटीपी मिल रहा है। अगर मैं जीएसटी की बात करूं कि जीएसटी कितना लगता है, तो जीएसटी पूरा लगता है यानी 18%, जो कि आपको रिफंड हो जाता है अगर आप पे करते हैं मैन्युफैक्चरर को। आगे बात करते हैं, उससे पहले बता दूं बेसिकली जो हमारा ट्रेनिंग होता है Online भी होता है ऑफलाइन भी होता है, उसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। उसमें आपको सिखाते हैं कि आप बायर कैसे फाइंड करते हैं, बायर को वेरीफाई कैसे करते हैं, कोई पार्टी फ्रॉड तो नहीं, उसको कैसे आप आइडेंटिफाई करते हैं, पेमेंट टर्म क्या होता है, इनको टर्म क्या होता है, मेनली से पेमेंट टर्म क्या है, कस्टम क्लियरेंस कैसे होता है, अपना प्रॉफिट मार्जिन कैसे इंक्रीज करते हैं। 17 सालों में जो हमने कर करके सीखा है वो पूरा कुछ ही दिनों में आपको सिखा देते हैं, आपको 100% ट्रेंड कर देते हैं। ट्रेनिंग की आपकी गारंटी, ट्रेनिंग के बाद आपके पास में हेल्प डेस्क सपोर्ट भी रहता है जिसका आप यूटिलाइज कर सकते हैं। कैसे 8 लाख रुपए आप इससे कमाएंगे, एक एक कैलकुलेशन आपके लिए लिख के लेके आया हूं आपका टाइम सेव करने के लिए। इसको आप ध्यान से जरूर देखिए। जैसे आप पर केजी के हिसाब से आप इसको लेके चले, पर स्क्वायर मीटर फीट भी आता है और पर केजी के हिसाब से भी आता है। सो 50 रुपए से 80 रुपए का यहाँ पे भाव चल रहा है। Export क्वालिटी वाली जो अच्छी क्वालिटी वाली वो 80 रुपए पर केजी के हिसाब से आ रहा है। सो अगर मैं मैक्सिमम प्राइस भी इसका लेके चलता हूँ 80 रुपए पर केजी, और आप इसका एक कंटेनर भी खरीदते हैं 25 टन का, तो वो आपको पड़ जाता है 20 लाख रुपए का, और एक लाख रुपए हम इसमें लिख लेते हैं फॉर इजी कैलकुलेशन, जो आपका लोडिंग अनलोडिंग का खर्चा, लोकल ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा, पैकेजिंग का खर्चा या फिर कस्टम क्लियरेंस का खर्चा, सत्तर से अस्सी हजार रुपए तक का वो खर्चा आता है, जिसको मैं हमेशा एक लाख रुपए लिख लेता हूं। सो आपका हो गया ये बीस लाख रुपए प्लस वन लाख, इक्कीस लाख रुपए का हो गया। अब यहाँ पे ग्रीन कलर में आप बहुत सारे गवर्नमेंट के बेनिफिट्स देख रहे होंगे, तो ये जो गवर्नमेंट के बेनिफिट्स है ये आपको कितना मिल रहा है, ये twenty point one zero percent government के बेनिफिट मिल रहे हैं। मॉनेटरी फॉर्म में बताइए सर, मॉनेटरी फॉर्म में कितना मिल रहा है, पैसे बताइए। सो चार लाख रुपए मिल रहे हैं आपको गवर्नमेंट के बेनिफिट्स, यानी four point zero two lakh rupees. और ये जो गवर्नमेंट के बेनिफिट्स ये आपको मिलने वाले हैं, तो इसलिए इनको फाइनल बाइंग प्राइस से हम माइनस कर सकते हैं, यानी फाइनल बाइंग प्राइस हो गया, फाइनल हमारा बाइंग प्राइस हो गया बीस लाख रुपए प्लस एक लाख रुपए जो हमारा खर्चा हुआ, minus four point zero two lakh rupees जो हमें गवर्नमेंट के द्वारा मिलने वाले हैं। सो ये हो गया sixteen point nine eight lakh rupees. कितना हो गया, sixteen point nine eight lakh rupees हो गया हमारा पूरा फाइनल बाइंग प्राइस। अब ये सेल कितने में हो रहा है, कितने में बेच रहे हैं, एफओबी प्राइस क्या आ रहा है, तो इसका एफओबी प्राइस आ रहा है हंड्रेड रुपीज से लेके एक सौ बीस रुपये तक। FOB price, free on board price. अगर मैं इसका यही लेके चलता हूं कि आप इसको मैक्सिमम प्राइस, मिनिमम प्राइस भी लेके चलते हैं बेचने वाला हंड्रेड रुपीज और पच्चीस टन माल बेचते हैं तो पच्चीस लाख रुपए का आप इसका सेल कर पाते हैं। एक एवरेज exporter भी पच्चीस लाख रुपए का आप इसका निकाल देंगे। अब नेट प्रॉफिट कितना हुआ सर वो बताइए डायरेक्टली। सो ये नेट प्रॉफिट हो गया पच्चीस lakh minus sixteen point nine eight lakh rupees, ये हो गया eight point zero two lakh rupees, यानी आठ लाख रुपए हर कोई exporter, हर कोई एवरेज exporter इससे कमा सकता है fencing wire को export करके इंडिया से। अगर मैं बात करूं नेक्स्ट डिमांड की कि भैया कौन कौन सी वो कंट्री है जहां पे इसका export हो रहा है, वो top five country importing country, उसमें सबसे पहले पायदान पे आता है यूएई, यूनाइटेड अरब एमिरेट्स, जहां पे दुबई के साथ में, यूएई के साथ में हमारा फ्री ट्रेड एग्रीमेंट भी है, वहां पे आप export कीजिए। सेकंड नंबर कंट्री में जर्मनी आता है, जर्मनी भी 466 शिपमेंट्स पर ईयर खरीद रहा है। अगर मैं थर्ड नंबर की बात करूं तो नीदरलैंड आता है, नीदरलैंड भी 369 शिपमेंट्स पर ईयर खरीद रहा है shipments as per Volga data. USA भी 274 शिपमेंट्स पर ईयर खरीद रहा है एज पर वोल्जा डाटा, इसके अब fencing wire का। अगर पोलैंड की बात करें तो पोलैंड भी 263, 263 शिपमेंट्स खरीद रहा है as per Volga data fencing wire का। अगर मैं बात करूं एचएस कोड की, क्या आप import करें तो भी एचएस कोड लगेगा, export करें तो भी एचएस कोड लगेगा। सो ये चैप्टर 73 में आता है और 13 इसका सब चैप्टर है, तो इसका एचएस कोड बन जाता है 73, यानी 73 73 13 00 20। इसको आप इजीली रिसर्च भी कर सकते हैं। अगर मैं export प्रोसेस की बात करूं कि सर export का प्रोसेस क्या है, सो आपको सबसे पहले export में प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है, प्रोडक्ट आपने सेलेक्ट कर लिया, फिर उसके बाद आपको बायर फाइंड करना है। बायर फाइंड करने के लिए टोटल जो 15 मेथड्स आपको बताए जाते हैं, सारे आप ट्रिक यहाँ पे इंप्लीमेंट कीजिए। और अगर वो भी टाइम कंज्यूमिंग आपको लग रहा है, आपको मेहनत ज़्यादा लग रही है और उतना अच्छे से आपको नहीं लग रहा है, आपके पास पैसा है, आपको पैसा फेंकना तमाशा देखना है तो वोल्जा का डायरेक्ट डाटा ले सकते हैं, बायर की डायरेक्ट लिस्ट ले सकते हैं, कौन कितना किस प्राइस में कहां से क्या इंपोर्ट कर रहा है, सारा आपको यहां से डिटेल पता चल जाएगा। बायर की भी, सप्लायर की भी, प्राइस की भी, क्वांटिटी की भी, क्वालिटी की भी, आ, क्या क्या कहां से हो रहा है, सारा आपको यहां से डिटेल पता चल जाएगी। बायर का आपने डाटा ले लिया, उसके बाद आपको बायर को वेरीफाई करना है, is there any party fraud, how to identify them, जो ट्रेनिंग में आपको सारा ट्रिक्स वहां पे बताया हुआ है, सारा आप यहां पे इंप्लीमेंट कीजिए। और जब आपका बायर वेरीफाई हो गया फिर आपको उसको कन्विंस करना है, why should I buy from you gentleman, आपका यूएसपी क्या है, आपके प्रोडक्ट में ऐसी यूनिक प्राइस क्या है, यूनिक क्या है ऐसा, जो आपको सारा ट्रिक्स वहां पे सिखाया जाता है ट्रेनिंग में, सारा आप इंप्लीमेंट कीजिए। और ऐसा प्रोडक्ट है, इसमें पैसा आपको एडवांस आ जाता है या आप एलसी में काम कर सकते हैं। आपका पेमेंट आ गया, उसके बाद आप कर दीजिए बीआरसी, जो कि आजकल होता है EBRC, electronic bank realisation certificate, जो करना मैंडेटरी है, अनिवार्य है, कंपलसरी है, आप उसको जरूर करिए। वो नहीं करेंगे तो आरबीआई से आपको आ जाएगा नोटिस, इसलिए उससे जरूर बचे और आप इसका कंप्लीट प्रोसेस जरूर करें export का। अगर मैं बात करूं इसमें आपको ईपीसी क्या लगने वाली, export प्रमोशन काउंसिल, तो मेरे से पहले आप ही बता देंगे सर ये तो इंजीनियरिंग प्रोडक्ट है, तो इसमें इंजीनियरिंग export प्रमोशन काउंसिल लगेगी। कौन सी लगेगी? Engineering export promotion council. Engineering export promotion council आपको यहाँ पे इसमें लगने वाली, EEPC engineering export promotion council, जिसका आरसीएमसी छह हजार पांच सौ रुपए मिनिमम दे के आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। रजिस्ट्रेशन का मेंबरशिप सर्टिफिकेट। अगर मैं टॉप कंपटीटर कंट्रीज की बात करूं, यानी वो कौन कौन सी कंट्रीज है, वो टॉप फाइव कंट्रीज जिसके साथ में हमारा प्राइसिंग एंड क्वालिटी का कंपटीशन होने वाला है, तो उसमें सबसे पहले पायदान पे जर्मनी आता है। जर्मनी यहाँ पे 79,000 शिपमेंट कर रहा है पर ईयर fencing wire का। सेकंड नंबर पे नीदरलैंड आता है जो कि 52,000 शिपमेंट कर रहा है fencing wire का। इटली भी 52,000 शिपमेंट कर रहा है नीदरलैंड का। पूरा यूरोप fencing wire का ज्यादा export कर रहा है। 44,000 फ्रांस कर रहा है शिपमेंट, 40,000 बेल्जियम कर रहा है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको पसंद आए जरूर आप इसको लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स और फैमिली में इसको जरूर शेयर कीजिए, हर उस इंडियन को शेयर कीजिए जो कि जॉब करा business में आना चाहता है, जॉब करा डायरेक्ट इन्फ्लुएंस मार्केट में आना चाहता है। और मेरे द्वारा दी गई जानकारी में अगर कुछ छूट गया, कुछ रह गया, कुछ आप उसमें एडिशनल वैल्यू ऐड करना चाहते हैं तो हम इंतजार करेंगे आपका कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे आपको चाहिए वो भी आप हमें सजेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि आपके कमेंट में बड़े चाव से अपने दिल की गहराइयों से पढ़ता हूं और उनका रिप्लाई करने की भी कोशिश करता हूं जैसे जैसे मुझे समय मिलता है। और आप हमेशा की तरह से खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, ग्रो करते रहिए और इंडिया का export बढ़ाने में हमारी मदद कीजिए। Let's to export together. Thank you, thank you very much.
क्या आप सक्सेसफुल exporter बनना चाहते हैं और एक एक्सपीरियंस export import trainer को ढूंढ रहे हैं जो आपका आपके business स्टार्ट करने में हेल्प करेगा step by step? Then join our training, our practical export import training. Training को ज्वाइन करने के लिए आप हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं www.aglobalexport.com और you can directly call us on nine zero one four five eight two five two three. Thank you. Call now.